श्योपुर में स्व सहायता समूह संचालकों ने मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा, बताई अपनी पीड़ा। प्रांतीय महिला स्व सहायता समूह महासंघ और MDM साझा चूल्हा स्व सहायता समूह संगठन की ओर से समूचा संचालकों के साथ महिला और बाल विकास विभाग भोपाल के द्वारा हो रही परेशानी को दूर करने के लिए मुख्यमंत्री के नाम श्योपुर कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया, जहां ज्ञापन के माध्यम से बताया गया कि महिला बाल और बाल विकास भोपाल द्वारा जो की जा रही है असमानता, भुगतान राशि व खाद्यान्न को सभी समूह संचालकों को इस महंगाई के हिसाब से दर्ज बच्चों के अनुपात में 100% राशि और खाद्यान्न प्रदाय किया जाए। आंगनबाड़ी में भोजन बनाने वाले कार्यरत रसोइये को मानदेय कलेक्ट्रेट पर अलग से किया जाए, इसका कटौतरा समूह संचालकों ने नहीं किया जाए। आंगनबाड़ी में साझा चूल्हे में प्रदाय खाद्यान्न को नाश्ते के लिए 100 ग्राम व खाने के लिए 150 ग्राम व गर्भवती महिलाओं के लिए मंगल दिवस के दिन 200 ग्राम के मान से प्रति हितग्राही के हिसाब से किए जाए। आंगनबाड़ी हेतु मिलने वाली खाद्यान्न को स्कूल की तरह निःशुल्क किया जावे। हमें मिलने वाले भुगतान के कटौतरा नहीं किया जावे। आपके द्वारा BPL दर से कटौतरा न करके मनमाने दर पर किया जाता है, जिसमें हमें नुकसान होता है।
प्रांतीय महिला स्व सहायता समूह महासंघ की महिलाएं हैं और जो समूह सांझा चूल्हा चला रही है माध्यान्ह भोजन, उसमें क्या है कि आंगनबाड़ी और स्कूल चल रहे हैं। तो माध्यान्ह भोजन की जो रसोई वाली महिला है उनको 2000 रुपये प्रति माह आते हैं। 2000 रुपये में क्या है कि इससे जुलाई से जून से स्कूल खुला, जून से स्कूल का 15 दिन तो वो है और जुलाई का यानी कि 1.5 महीना, 1.5 महीने का भुगतान इनका होना चाहिए था। 1000 रुपये तो जून का, 2000 रुपये जुलाई का। अभी तक इनका किसी का 2000 रुपये भुगतान है तो किसी का 3000 रुपये भुगतान है, यानी किसी का तो आ चुका है, किसी का 2000 जुलाई का आया है, किसी का कुछ आया ही नहीं है। तो ये कहाँ का है, जब जिला एक है, विभाग एक है, इसी जिले में पैसा इन तक नहीं पहुंच पाया। आधी जनसंख्या की महिलाएं ऐसी है हमारी जिनके पास तक अभी रसोइयों का पैसा किसी के खाते में नहीं आया है, किसी किसी के में आया है। तो ये समस्या तो रसोई वाली की है। और जो हमारे महिला बाल विकास से संबंधित समस्याएं ये है कि माध्यान्ह भोजन चलाते हैं, अलग अलग होता है इसका खाना, स्कूल का अलग होता है, आंगनबाड़ी का अलग होता है। स्कूल में SMC भी चलती है कुछ जगह, कुछ जगह समूह दे रहे हैं आंगनबाड़ी में। तो जो SMC चला रहे हैं उनकी रसोइयों के तो 2000 रुपये आ रहे हैं। तो उसी में समूह वाले के पास यदि स्कूल और आंगनबाड़ी दोनों है तो वो तो मैनेज कर लेगा, क्योंकि 2000 रुपये में रसोइयाँ दोनों का खाना बना देगी। और यहाँ पे आंगनबाड़ी जिसके पास अकेली है वो खाना नहीं बनवा पाता, क्योंकि 2500 रुपये उसके अकाउंट में पैसा आता है, जबकि महीने की लागत 5 सदस्य भी रहते हैं ना, तो 5 सदस्यों का भी 2500 से ज़्यादा भुगतान हो जाता है घर का। तो 2500 रुपये में वो कैसे रसोइयों का पेमेंट निकाल पाएगा। महिला बाल विकास इनका प्रति माह 1000 रुपये महीना हमको चाहिए रसोइयों का। और जो हमारा पेमेंट आता है, किसी का 1500 रुपये परसेंट के हिसाब से आता है, किसी का 20 रुपये परसेंट के हिसाब से आता है, तो उसको हमें एक निश्चित किया जाए, या तो 80% किया जाए या 100% किया जाए, क्योंकि इसमें महंगाई जो चल रही है ना उसको देखते हुए तो कोई अधिकारी या कितना ही बड़ा कोई भी हो 2 दिन भोजन नहीं खिला सकता किसी 4 आदमी को, जिसमें हम 100 बच्चों को 50 बच्चों को खाना खिला रहे हैं। आज कोई भी जो 70-80 हज़ार रुपये महीने कमाने वाला आदमी भी नहीं खिला पाता। ये गरीब महिलाएं खिला रही हैं, उनका खाद्यान्न जो हो रहा है वो भी सही तरीके का नहीं हो पा रहा है। किसी का 80 किलो, किसी का 30 किलो आता है तो किसी का 40 किलो आता है। बच्चे के हिसाब से खाद्यान्न नहीं हो रहा है उनका। 30% के हिसाब से स्कूल में भी देखा जाए तो स्कूल में 30% का हिसाब खाना खिलाया हमने 60 बच्चों को और पैसा आया हमारे 30 बच्चों का, तो इसमें क्या निकालेगी ये महिलाएं? इनको रोजगार, श्योपुर जिले में कोई ऐसा रोजगार नहीं है, ऐसी कोई फैक्ट्री नहीं है कि किसी ने फैक्ट्री खोल के देती शासन प्रशासन ने, ताकि ये उसमें कमा के खा ले। इनके पास एक माध्यम है जो मामा शिवराज सरकार ने जो चलाया है ना, कि अभी घोषणा तो बड़ी बड़ी करते हैं, हमने ये किया वो किया समूह के लिए, लेकिन इन रसोइयों का वेतन तो बढ़ा दो। कब से हम लगे हुए हैं।
सर ज्ञापन देना हमारी महिला बाल विकास की ओर से हमें समस्या इस बात की हो रही है कि हमें समय पर भुगतान नहीं होता, राशि कम डल रही है। महंगाई समझते जो 70 रुपये का तेल है आज की तारीख में 170 रुपये का, मिर्ची जस्ट महंगाई डबल हो गई, लेकिन जो राशि मिल रही है हमें वो राशि मिनिमम मिल रही है, कम से कम राशि मिलती है, उसको जस्ट डबल किया जाए ताकि समूह जो परेशानी आ रही है उनको दूर किया जा सके। आज की महंगाई क्योंकि उतनी कम राशि में इनको खाना देना हमको बहुत बड़ा मुश्किल हो रहा है।
यानी जो आप मध्यान्ह भोजन जो परोसते हैं उसमें कहीं ना कहीं आपको अड़चने आ रही है महंगाई के चलते, इसी को लेकर के आपने यहाँ ज्ञापन सौंपा है।
जी महंगाई के चलते इसमें जो महंगाई है, इसकी महंगाई चलते हम इतनी अड़चन आ रही है कि हमें आज उस राशि में इतना खाना देना, मास्टर है, स्कूल संचालक है, और सर कोई हमको ये दो हमको वो दो, हमका शासन ये नियम दिया, ये नियम अनुसार दो, जब उस राशि में आधा सामान भी नहीं आ पाता, लेकिन हमें फिर भी बस को देना पड़ता है। उस समस्याओं के लिए हमारे निराकरण के लिए हमने ज्ञापन दिया कि हमें स्कूलों में राशि पूरी पर्याप्त मिले, साझा चूल्हा में राशि पर्याप्त मिले, ताकि हमें समूह संचालकों को किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो।